दोस्तों I P L दो हज़ार तेईस का एक और महामुकाबला पंजाब किंग्स और राजस्थान रॉयल्स के बीच खेला गया, जिसमें राजस्थान रॉयल्स के जीत के बाद कुछ टीमों को Points Table में फायदा हुआ है, तो वहीं मुंबई इंडियंस को तगड़ा झटका लगा है। तो आखिर दोस्तों Points Table में कौन से हुए हैं बड़े बदलाव, साथ ही राजस्थान के जीत के बाद किन टीमों को फायदा हुआ है और किन टीमों को झटका लगा है, सब कुछ बताएंगे इस वीडियो में, तो बने रहे वीडियो के अंत तक। और दोस्तों अगर आप भी चाहते हैं कि आपकी फेवरेट टीम I P L दो हज़ार तेईस की ट्रॉफी जीते तो वीडियो को दिल से एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों आज के खेले गए इस महामुकाबले में राजस्थान के कप्तान संजू सैमसन टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी का फैसला करते हैं। वहीं पहले बल्लेबाजी करने उतरी पंजाब की टीम पांच विकेट के नुकसान पर एक सौ सतासी रन बनाती है। इसके बाद एक सौ सतासी रनों के लक्ष्य का पीछा करने उतरी राजस्थान की टीम उन्नीस ओवर चार बालों में ही इस मुकाबले को जीत जाती है। तो चलिए दोस्तों नजर डालते हैं राजस्थान के जीत के बाद I P L दो हज़ार तेईस के पूरे Points Table पर। दोस्तों सबसे पहले दसवें नंबर की बात करें तो दसवें नंबर पर सनराइजर्स हैदराबाद की टीम है, जो तेरह मुकाबलों में चार मुकाबले जीती है, जिस वजह से हैदराबाद के आठ अंक हैं और हैदराबाद प्ले ऑफ से बाहर हो चुकी है। वहीं नौवें नंबर पर दिल्ली कैपिटल्स की टीम है, जो तेरह मुकाबले खेलकर पांच मुकाबले जीती है, इसलिए दिल्ली के दस अंक हैं और दिल्ली प्ले ऑफ से बाहर हो चुकी है। इसके बाद आठवें नंबर पर पंजाब किंग्स की टीम है, जो चौदह मुकाबलों में छह मुकाबले जीती है, जिस वजह से पंजाब के बारह अंक हैं और पंजाब प्ले ऑफ से बाहर हो चुकी है। इसके बाद सातवें नंबर पर कोलकाता नाइट राइडर्स की टीम है, जो तेरह मुकाबलों में छह मुकाबले जीती है, इसलिए कोलकाता के बारह अंक हैं और कोलकाता प्ले ऑफ से बाहर हो चुकी है। वहीं छठवें नंबर पर मुंबई इंडियंस की टीम है, जो तेरह मुकाबलों में सात मुकाबले जीती है, जिस वजह से मुंबई के चौदह अंक हैं और मुंबई को प्ले ऑफ में जाने के लिए बचे हुए एक मुकाबले को अच्छी रन रेट से जीतना होगा। इसके बाद पांचवें नंबर पर राजस्थान रॉयल्स की टीम है, जो चौदह मुकाबले खेलकर सात मुकाबले जीती है, इसलिए राजस्थान के चौदह अंक हैं और राजस्थान प्ले ऑफ से बाहर हो चुकी है। वहीं चौथे नंबर पर रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर की टीम है, जो तेरह मुकाबलों में सात मुकाबले जीती है, जिस वजह से बेंगलोर के चौदह अंक हैं और बेंगलोर को प्ले ऑफ में जगह बनाने के लिए बचे हुए एक मुकाबले को जीतना होगा। इसके बाद तीसरे नंबर पर लखनऊ सुपर जायंट्स की टीम है, जो तेरह मुकाबलों में सात मुकाबले जीती है और एक मुकाबला ड्रॉ रहा है, इसलिए लखनऊ के पंद्रह अंक हैं और लखनऊ को प्ले ऑफ में जाने के लिए बचे हुए एक मुकाबले को जीतना होगा। वहीं दूसरे नंबर पर चेन्नई सुपर किंग्स की टीम है, जो तेरह मुकाबले खेलकर सात मुकाबले जीती है और एक मुकाबला ड्रॉ रहा है, जिस वजह से चेन्नई के पंद्रह अंक हैं और चेन्नई को प्ले ऑफ में जाने के लिए अपने बचे हुए एक मुकाबले को जीतना होगा। इसके बाद नंबर वन पर गुजरात टाइटंस की टीम बनी हुई है, जो तेरह मुकाबले खेलकर नौ मुकाबले जीती है, इसलिए गुजरात के अठारह अंक हैं और गुजरात प्ले ऑफ में अपनी जगह पक्की कर चुकी है। तो दोस्तों आपको क्या लगता है I P L दो हज़ार तेईस की ट्रॉफी कौन सी टीम जीतेगी? हमें कमेंट में अपनी कीमती राय जरूर दें।